नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hamid Ansari controversy के बारे में। इंडिया के पूर्व वाइस प्रेसिडेंट Hamid Ansari की कुछ स्टेटमेंट्स हैं in front of American member of parliament. इसको लेकर काफ़ी controversy हो गई है। डिस्कस करेंगे स्टेटमेंट्स क्या है, इन्होंने यहाँ पर रिसेंटली क्यों कहा है कि इलेक्टोरल मेजोरिटी आज के समय है in guise of religious majority in India. और इनकी इस स्टेटमेंट पर इंडिया के जो माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर हैं Mukhtar Abbas Naqvi, इन्होंने इनकी आलोचना करी है। ये कहा है कि इंडिया की इमेज इस तरीके से यूएस सेनेटर्स के सामने खराब करने की क्या आवश्यकता है, इससे इंडिया के अगेंस्ट सेंटिमेंट क्रिएट होती है। डिस्कस करेंगे यहाँ पे हुआ क्या है, काफ़ी इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि भारत के संविधान का कौन सा आर्टिकल है जो ये कहता है कि भारत में वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की पोजीशन होगी। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, आर्टिकल 61, आर्टिकल 62, 63 या फिर 65। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। ओके, तो बहुत कुछ हुआ है रिसेंटली, मैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बताऊंगा ताकि सब कुछ आप समझ पाएँ। 26 जनवरी को जब भारत अपना रिपब्लिक डे सेलिब्रेट कर रहा था, उस वक्त एक कांग्रेशनल ब्रीफिंग होती है। कांग्रेशनल ब्रीफिंग का यहाँ पे नाम है प्रोटेक्टिंग इंडियाज प्लूरलिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन। अब यहाँ पर आप कहेंगे कांग्रेशनल ब्रीफिंग का अर्थ क्या होता है। अमेरिका में देखिए बहुत ही एक यूनिक सिस्टम है। अमेरिका में आपको बताऊंगा, पहली बात तो जो इनके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनको ये कहते हैं कांग्रेसमैन, क्योंकि अमेरिकन पार्लियामेंट को ही कहा जाता है कांग्रेस। भारत में एक पार्टी का नाम है कांग्रेस, अमेरिका में इनके पूरे पार्लियामेंट को ही ये कांग्रेस कहते हैं। अब कांग्रेसमैन काफी बार अपने आप को एजुकेट करने के लिए कि दुनिया में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, इसके लिए करते हैं कांग्रेशनल ब्रीफिंग। कांग्रेशनल ब्रीफिंग आप कह लीजिए एक टाइप का मिनी एक लेक्चर सा होता है जहां पर एक सर्टन इशू के बारे में जो यूएस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि इनके कांग्रेसमैन है उनको जानकारी दी जाती है। कांग्रेस ब्रीफिंग आप रख सकते हैं किसी भी इशू के बारे में, पॉल्यूशन के बारे में, इंटरनेट के बारे में, टेररिज्म के बारे में। बस करना ये होता है कुछ आप यूएस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को इकट्ठा ले आओ, उनको बताओ, अपने डिटेल्स वगैरह दो, पब्लिकली सब रिकॉर्ड कर लो और कांग्रेशनल ब्रीफिंग यहाँ पे हो गई। तो रिसेंटली एक कांग्रेशनल ब्रीफिंग करी गई थी। टॉपिक यहाँ पर यह था कि भारत का जो संविधान है इसकी रक्षा कैसे करनी है। तो अमेरिका में ये डिस्कस किया जा रहा था। अब ये कांग्रेशनल ब्रीफिंग किसने होस्ट करी, क्योंकि होस्ट करना होता है आपको, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अमेरिका के लेके आने होते हैं, अपॉइंटमेंट लेनी होती है, सबको इकट्ठा करना होता है, इंडिया की तरफ से भी आप लोग लेके आओगे। तो ये जो सारा तामझाम है इकट्ठा करने का, ये किया था इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल ने। अब इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल मैं आपको ये बता दूं, इसका नाम चाहे इंडियन अमेरिकन लिखा हो, भारत सरकार से इसका कोई रिलेशन नहीं है। तो इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल बहुत रिसेंटली बनी है, ऐसा नहीं है कि नाइनटीन फिफ्टीज़ नाइनटीन सिक्सटीज़ का कोई संगठन है। इसको बनाया गया था 2002 में गुजरात दंगों के बाद। इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल का प्राइमरी गोल ये है कि जो मुस्लिम्स हैं इन इंडिया, इनके राइट्स की ये लोग बात करें। हालांकि ये लोग कहते हैं कि ये लोग ना सिर्फ मुस्लिम्स, बाकी जो और माइनॉरिटीज़ हैं इंडिया में, रिलीजियस माइनॉरिटी, और टाइप की मिनॉरिटीज़, उनके लिए भी आवाज़ उठाती है। नाउ इन द पास्ट देखा गया है कि इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल ने काफ़ी बार कोशिश करी है कि India as a country blacklist हो जाए यूएसए में as a religious freedom offender. US की आपको पता होगा एक लिस्ट आती है यूएससीआईआरएफ की, इंडिया का हर बार उसमें रिकमेंडेशन में नाम आता है, मगर इंडिया को कभी वहाँ पर कंट्रीज ऑफ कंसर्न की लिस्ट में डालते नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल रिसेंटली पाकिस्तान को डाल दिया था। तो इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल कोशिश करता है कि पाकिस्तान की तरह इंडिया भी कंट्री ऑफ कंसर्न की जो ब्लैक लिस्ट है वहां पे आ जाए। उसके अलावा इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल पे आरोप ये लग चुका है, अगेन ये प्रूव नहीं हुआ है मगर इन पे आरोप लग चुका है कि ये पाकिस्तान बैक्ड है, पाकिस्तान में जो संगठन है वो इनको बैक करते हैं, क्योंकि कई मेंबर हैं इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल के जो हेड कर चुके हैं आईसीएनए को, यह Islamic Circle of North America, ये आप कह लीजिए अमेरिकन फ्रंट है जमात इस्लामी पाकिस्तान का। तो इन द पास्ट आरोप लग चुके हैं कि इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल, ये नाम यहाँ पे इंडियन है, इसको बैक पाकिस्तान करता है और ये कोशिश करते हैं कि इंडिया की इमेज को ये डैमेज पहुंचाएं। ये लोग ऑफकोर्स ऐसे जो भी आरोप हैं उनको रिजेक्ट करते हैं। अच्छा, तो इन लोगों ने करवाई एक कांग्रेशनल ब्रीफिंग। अब कांग्रेशनल ब्रीफिंग में ऑब्वियसली मेंबर ऑफ पार्लियामेंट तो उनको चाहिए थे, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इन्होंने यहाँ पर पकड़े, सेनेटर एड मार्के यहाँ पर थे। जो लोग अमेरिकन पॉलिटिक्स को नहीं समझते, मैं आपको ये बता दूं, अमेरिका में भी बहुत ही लंबे समय से कई इनके कांग्रेसमैन है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जो चाहते हैं कि इंडिया और यूएस के रिलेशंस खराब हो जाएं। उनमें से एक है सेनेटर एड मार्के। एड मार्के के बारे में मैं आपको ये बता दूं, ये इतने ज़्यादा एंटी इंडिया है कि इंडिया जब 2016 में न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप की मेंबरशिप हासिल नहीं कर पाया, तब इन्होंने प्रशंसा करी थी एनएसजी की कि आपने अच्छा किया, इंडिया को बाहर रख गए। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ रिलीजियस फ्रीडम के इशू को लेकर, ऑलमोस्ट हर इशू में ही आप देखोगे एड मार्के का हमेशा एक एंटी इंडिया स्टांस आपको मिलेगा। और कल को अगर मान लो ये अमेरिकन गवर्नमेंट में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल पोजीशन में आ गए, तो इंडिया अमेरिका रिलेशंस को बहुत ज़्यादा नुकसान भी ये पहुंचा सकते हैं। तो इनको इस कांग्रेशनल ब्रीफिंग में बुलाया गया। उसके अलावा US Commission on International Religious Freedom की यहाँ पे जो मेन चेयरमैन है इनको यहाँ पे बुलाया गया। कुछ और कांग्रेसमैन भी यहाँ पर आए। इंडिया के Former Vice President को यहाँ पे बुलाया गया, जो आर्च बिशप है बैंगलोर के, इनको यहाँ पे बुलाया। और इन्होंने यहाँ पर बात करी कि इंडिया में किस तरीके से माइनॉरिटी सफ़र कर रही है। ये इनका मेन टॉपिक था कि इंडिया के संविधान को कैसे बचाना है, माइनॉरिटीज़ के लिए कैसे आवाज़ उठानी है। तो यहाँ पर इंडिया के Former Vice President Hamid Ansari ये कहते हैं कि इंडिया में बिल्कुल रिसेंटली काफ़ी इश्यूज खड़े हुए हैं, राष्ट्रवाद बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और जो रिलीजियस माइनॉरिटी है वो काफ़ी इनसिक्योर फील कर रही है, रिलीजियस माइनॉरिटी का ही दबदबा लग रहा है हर तरफ, सरकार कुछ यहाँ पे एक्शन ले नहीं रही। तो जो इनकी स्टेटमेंट्स थी राष्ट्रवाद को लेकर, रिलीजियस माइनॉरिटी को लेकर, इसकी काफ़ी आलोचना हुई इंडिया में। ये कहा गया कि जो यूएस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बहुत ज़्यादा एंटी इंडिया है, उनको आप एक्चुअली ज़्यादा पावर दे रहे हो इस टाइप की एक ब्रीफिंग करके। ये कल को यूएस के पार्लियामेंट में खड़े होकर इंडिया के अगेंस्ट ही बोलेंगे, इंडिया यूएस के रिलेशंस और ज़्यादा ख़राब करेंगे। और आप अगर इस पूरी कांग्रेशनल ब्रीफिंग को देखो तो एड मार्के जो एंटी इंडिया यूएस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, इन्होंने यहाँ पर यह भी कहा कि इंडियन गवर्नमेंट टारगेट करती है माइनॉरिटी फेथ के लोगों को, इंडियन गवर्नमेंट टारगेट करती है, ये इनका कहना है। बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है। तो एड मार्के ने ये कहा कि इससे एक एटमॉस्फेयर बन रहा है जिससे डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, वायलेंस इससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। और रिसेंटली इन्होंने इन्होंने खुद यहाँ पे ऐड कर दिया कि वैंडलिज्म हुआ है मॉस्क का, चर्चेज हैं ये जला दिए गए हैं, कम्युनल वायलेंस काफ़ी हद तक बढ़ रहा है। और ये जो सारी लाइनें हैं ये ये कल को यूएसए के पार्लियामेंट में भी ये यूज़ करेंगे अगेंस्ट इंडिया। उसके अलावा बाकी के जो यहाँ पर यूएस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे उन्होंने भी यहाँ पर सेम बात यहाँ पर बोली कि इंडिया में सिचुएशन काफ़ी ख़राब है, हमें ये इशू रेज करना होगा। फिर यहाँ पर यह भी इशू उठाया गया कि इंडिया की रैंकिंग डेमोक्रेसी इंडेक्स में काफ़ी हद तक गिर गई है। 2014 में थी 27 की रैंकिंग, अब 53 के आसपास हो गई है डेमोक्रेसी इंडेक्स में रैंकिंग। फ्रीडम हाउस की रिपोर्ट अब इंडिया को फ्री कंट्री नहीं कहती, कि ये कहती है कि इंडिया एक पार्टली फ्री कंट्री है। और इन सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का मेन मुद्दा यही था कि इंडिया के साथ यूएस के रिलेशन अगर स्ट्रांग रखने हैं तो उसमें कंडीशन ये होनी चाहिए कि इंडिया एक प्रॉपर डेमोक्रेसी रहे जहां पर जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं उनको प्रॉपरली प्रोटेक्ट किया जाए। तो जब ये कांग्रेशनल ब्रीफिंग हो गई उसके बाद इंडिया में जो माइनॉरिटी अफेयर्स के मिनिस्टर है Mukhtar Abbas Naqvi, इन्होंने ये कहा है कि पूरी ये जो कांग्रेशनल ब्रीफिंग है ये काफ़ी हद तक अनफॉर्चुनेट थी। ये लोग टारगेट कर रहे हैं इंडिया को क्योंकि इनका मेन टारगेट इंडिया के पीएम है। इन लोगों को अच्छे से पता है कि इंडिया काफ़ी हद तक एक अच्छी पोजीशन में है और ये आज के समय बस एक एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। आगे Mukhtar Abbas Naqvi ने यह कहा, Hamid Ansari वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं इंडिया के, बहुत ही प्रोमिनेंट पोजीशन में बैठ चुके हैं, तो इन्हें ऐसी कांग्रेशनल ब्रीफिंग में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे क्या होगा, इनकी प्रेजेंस ही, क्योंकि अगेन जिस सीट पे बैठ चुके हैं उस सीट की गरिमा इतनी है कि ऐसी कांग्रेशनल हियरिंग में पार्टिसिपेट करते हैं तो ऐसे सेनेटर्स की जो आवाज़ है ये और ज़रा स्ट्रांग होती है अगेंस्ट इंडिया। तो यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा आपका ओपिनियन कि क्या आप मानते हैं कि इंडिया के Former Vice President को इस टाइप की जो कांग्रेशनल ब्रीफिंग है जहाँ पे दूसरे देश के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जज करते हैं इंडिया को, वहाँ पर पार्टिसिपेशन करनी चाहिए या फिर आप मानते हैं कि नहीं करनी चाहिए? लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपके ओपिनियन। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि इनमें से कौन सा आर्टिकल कहता है कि there shall be a position of the vice president of India. तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन सी आर्टिकल 63। यहाँ पर आप देख पाओगे article 63, the vice president of India, there shall be a vice president of India, ये आर्टिकल कहता है। और आर्टिकल 64 में ये लिखा है कि vice president of India ex officio chairman होंगे ऑफ राज्यसभा, मतलब कि द काउंसिल ऑफ स्टेट्स। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आज आखिरी दिन है unacademy की रिपब्लिक डे सेल का। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेंगे लिंक upsc, एसएससी, बैंक, किसी भी एग्जाम का कोर्स यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं। अगर आप एक साल का कोर्स परचेज करेंगे तो छः महीने की वैलिडिटी आपको एक्स्ट्रा मिलेगी। You get six months extra for free. तो बहुत अच्छा टाइम है। अगर मान लीजिए आपको 12 महीने का कोर्स परचेज करना है, सीधा ये कोर्स आपका बन जाएगा डेढ़ साल का। और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये भी पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए P D ten and the prices will start falling. So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.